तो भाई देखिए यहाँ पे मैंने एयरफोर्स की जो होती है रागा, यानी कि रीजनिंग और आपकी जनरल अवेयरनेस वाली पूरे के पूरा मैं आपको syllabus बताने जा रहा हूँ। उसके बाद मैं यहीं पे पेपर भी दे दूँगा, question paper जो है मतलब आपका प्रीवियस ईयर का कैसे क्वेश्चन आता है देख लीजिए। देखिए reasoning verbal and non verbal, यानी कि जो कहा भी जाए और आपको फोटो के साथ भी दिया जाता है, ठीक। देखिए पहला इसमें क्या आता है, न्यूमेरिकल सीरीज, ठीक। दूसरा आता है distance and direction sense test. तीसरा क्या है आपका syllabus में, तो ये है आपका मैथमेटिकल ऑपरेशन, ठीक, यानी कि गणित जो होते हैं जोड़ घटा गुना भागा वही। देखिए चौथे नंबर पे क्या है, number ranking and time sequence test. पाँचवें नंबर पे आ जाता है आपका एसिजेंस artificial value to mathematical digit, ठीक। छठे नंबर पे आ जाता है आपका इंसर्टिंग करेक्ट मैथमेटिक्स साइन, ठीक। सातवें नंबर पे आ जाता है आपका ह्यूमन रिलेशन। आठवें नंबर पे आ जाता है आपका coding and decoding. Ninth number पे आ जाता है आपका ओड मैन आउट, ठीक। टेंथ नंबर पे आ जाता है आपका म्यूचुअल रिलेशन प्रॉब्लम्स, ठीक। इलेवन नंबर पे आ जाता है आपके, यानी कि ग्यारहवें नंबर पे टॉलेस्ट यंगेस्ट रिलेशंस, ठीक, लंबा छोटा होता है ना वो वाला। उसके बाद बारहवें नंबर पे आ जाता है आपका डिक्शनरी वर्ड्स, ठीक। ये वाला आपके थोड़ी वर्ड अच्छी होनी चाहिए, ठीक, वर्ड मीनिंग english में, तब आप इसको पकड़ पाएंगे अच्छे लिए। देखिए तेरह नंबर पे आ जाता है आपका एनालॉजी, ठीक। और चौदह नंबर पे जाता है नॉन वर्बल रीजनिंग, जो कि फोटो वाला होता है, आपको सेट करना होता है, ठीक। देखिए पंद्रह नंबर पे आ जाता है आपका नंबर कोडिंग, और जो सोलह नंबर पे आ जाता है आपका नंबर पजल, ठीक। तो वो थोड़ा आपको देख लीजिएगा नंबर पजल, ये थोड़ा हार्ड होता है। देखिए मैथमेटिक्स में आपका क्या है, गणित में पहला है रेशियो एंड प्रोपोर्शन, यानी कि अनुपात और समानुपात, ठीक। देखिए दूसरे नंबर पे है एवरेज, यानी कि औसत। तीसरे में है LCM and HCM, lowest common factor and highest common factor, ठीक, sorry lowest common multiple and highest common factor होता है इसका फुल फॉर्म। चौदह नंबर पे आपका प्रॉफिट एंड लॉस, यानी कि प्रॉफिट एंड लॉस लाभ तथा हानि, ठीक। पाँचवें नंबर पे आपका टाइम डिस्टेंस एंड स्पीड, यानी कि समय दूरी और गति आ, या फिर चाल होता है कुछ, मुझे मालूम नहीं प्रॉपर, ठीक। देखिए छठे नंबर पे है परसेंटेज, यानी कि प्रतिशतता। सातवें नंबर पे है आपका सिंप्लीफिकेशन ऑफ नंबर्स, यानी कि संख्याओं का सरलीकरण। आठवें नंबर पे आपका फ्रैक्शन, यानी कि गुणनखंड इसको शायद बोलते हैं, ठीक। तो देखिए नाइन नंबर पे आपका area of triangle square and rectangle, यानी कि क्षेत्रफल में आपका जो जितने भी आते हैं त्रिभुज चतुर्भुज आयत वो सभी इसमें आते हैं। टेन नंबर पे आता है आपका surface area and volume cube, यानी कि इसमें सिलेंडर कोन, इसमें आप क्या जाता है जितने भी हैं बेलन वगैरह, ठीक, घन घनाभ, ये सभी में आता है टेन नंबर में। और ग्यारह में आता है प्रोबेबिलिटी, जो कि मेरा बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है, प्रोबेबिलिटी यानी कि आपकी प्रायिकता, ठीक। अब देखिए यहाँ पे ट्वेल्थ में आता है आपका सिंपल ट्रिगोनोमेट्री, ठीक। तो दो चीज़ हम लोग का कंप्लीट हो गई, पहला रीजनिंग, दूसरा मैथ। अब आइए जनरल नॉलेज का। देखिए मैं आपको टाइम बिल्कुल नहीं बर्बाद करूंगा, जो काम की बात है केवल वही करूंगा, ठीक। General knowledge and current affairs, पहला नंबर पे आता है आपका जनरल साइंस यानी कि सामान्य विज्ञान, दूसरा में आता है सिविल यानी कि प्रशासनिक में आता है इसका, तीसरा में आता है जियोग्राफी, ठीक, चौथे में आता है आपका करंट इवेंट्स जो कि करंट अफेयर्स भी आप बोल सकते हैं, पाँचवें नंबर पे हिस्ट्री और छठे नंबर बेसिक कंप्यूटर जो है आपके ऑपरेशन आएंगे, ठीक। तो ये सारी चीज़ हो गई। अब आइए जानते हैं क्वेश्चन किस प्रकार आता है। तो देखिए मैंने एक बार तो दे चुका हूँ, एक बार क्या दो बार ही दे चुका हूँ एयरफोर्स का एग्जाम, ठीक। मेरी हाइट ही कम हो जाती है यार, क्या करूँ, सभी की तरह लंबा तो नहीं हो पाऊँ, नाटा हूँ मैं थोड़ा, ठीक। तो अपनी बुराइयों को छिपाना नहीं चाहिए, तो मैं भी नहीं छिपाता हूँ। देखिए यहाँ पे मैं क्वेश्चन को बता दे रहा हूँ। रडार द्वारा किसी जहाज की स्थिति जानने हेतु निम्न में से किन तरंगों का प्रयोग किया जाता है? तो आंसर क्या होगा? रेडियो तरंगों का, ठीक, रेडियो वेव्स, ठीक। आप हिंदी और इंग्लिश दोनों में देख सकते हैं। दोस्त प्लीज़ बोल रहा हूँ, बड़ी मेहनत से वीडियो बनाता हूँ, दोस्तों को शेयर कीजिएगा जो भी कंपटीशन का तैयारी कर रहे हैं, ठीक ना। औरंगजेब द्वारा सिखों के कौन से गुरु को दंड दिया गया? तो किसको दंड दिया गया था? गुरु तेग बहादुर जी को दंड दिया गया था, ठीक। अब आइए जानते हैं तीसरा नंबर, योग क्षेमय ब्राह्मयम, मेरी थोड़ी प्रोनाउंसिएशन गलत हो सकती है, ठीक ना, पहले ही बोल दे रहा हूँ। किस शासक के नियंत्रण संस्था का आदर्श वाक्य है? तो इसका किसका? भारतीय जीवन बीमा निगम, यानी कि जो लोगो मोटो होता है वो एल आई सी का वो है, ठीक ना। योग क्षेम ये संस्कृत वाक्य है, ब्राह्मयम, ठीक, यह संस्कृत है, यानी लाइफ इंश्योरेंस कॉरपोरेशन का बीच बीच में जो लिखा होता है ना उससे ही बोलते हैं मोटो, ठीक। देखिए को हजार झीलों की भूमि कहा जाता है, किसको हजार झीलों को? फिनलैंड जो है, फिनलैंड एक शहर, इसे हजार झीलों की भूमि कहा जाता है क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे झील हैं। देखिए मृत्यु दंड से क्षमादान का अधिकार निम्न में से किसके पास है? तो आपको मालूम ही होगा राष्ट्रपति के पास है, ठीक ना। अंतिम रूप से अगर आप कभी फंस जाएं तो राष्ट्रपति के पास चले जाइएगा, ठीक ना, उनके पास होता है क्षमा करने की शक्ति। देखिए गरबा किस प्रदेश की प्रसिद्ध लोक नृत्य है? तो आपको मालूम ही होगा गुजरात, केम छो मोटाभाई, ठीक ना, यहीं पे होता है गरबा खेल। अमेरिका के किस विशेष कार्य बल द्वारा आतंकवादी ओसामा बिन लादेन को खोजा व मारा गया? ठीक ना, नेवली सेल्स को खोजा गया और मारा गया। हमारा सात क्वेश्चन हो गए। अब आइए जानते हैं, सात थे हमारे जीके से, अब आ जाते हैं हमारे मैथमेटिक्स। तो मैथमेटिक्स तो मेरी ट्वेल्थ आर्ट्स थी इसलिए मैं इसे नहीं कर पाऊंगा, ठीक, यानी कि ट्वेल्थ साइंस वालों के लिए देखिए five plus two root three and seven plus four root three is equal to A plus B is equal to root three का मान ज्ञात करना है आपको, ठीक। अब find the value of A and B if, देख सकते हैं आप यहाँ पे सारा कुछ दिया गया है, आप इसे मान ज्ञात कर सकते हैं, ठीक।
दूसरा नंबर पे दो स्टेशनों, तो जो यहाँ पे आंसर भी दिया गया है साइड में देख सकते हैं, आंसर होगा सी, ए का वैल्यू आएगा ग्यारह और बी का वैल्यू आएगा माइनस छः। देखिए नाइन नंबर में क्या आता है, दो स्टेशनों एक्स और वाई के बीच की दूरी 778 किलोमीटर है। एक रेलगाड़ी एक्स से वाई तक की दूरी चौरासी किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से तथा वापसी की यात्रा छप्पन किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से तय करती है, यानी वापसी मतलब वापस आती है, ठीक ना। पूरी यात्रा के लिए रेलगाड़ी की औसत चाल कितने किलोमीटर प्रति घंटा होनी चाहिए, तो ये आपकी जाती है सड़सठ पॉइंट दो, ठीक। एक बार बस मैच करना है, सड़सठ आ गया तो बस टाइम आपको ज़्यादा नहीं करना है, टिक लगा देना है, ठीक। पॉइंट मिला मिला के नहीं रह जाइएगा। देखिए पचास प्रेक्षणों का माध्य छत्तीस है, ठीक ना, मीन मीडियन मोड से क्वेश्चन है। पचास प्रेक्षणों का माध्य छत्तीस है, बाद में पता चला कि एक प्रेक्षण अड़तालीस को गलती से तेईस लिख दिया गया है, ठीक, ले लिया गया है। प्रेक्षणों का सही माध्य ज्ञात कीजिए, तो इसमें कितना आएगा आंसर आपका छत्तीस पॉइंट फाइव। छींक आ गई थी, चलिए कोई बात नहीं। देखिए तीन संख्याओं का योग 136 है, ठीक। यदि पहली और दूसरी संख्या का अनुपात दो अनुपात तीन है और दूसरी और तीसरी संख्या का अनुपात पाँच अनुपात तीन है, तो दूसरी संख्या ज्ञात कीजिए। दूसरी संख्या क्या होगी, यहाँ पे साठ आ जाएगी। बारह नंबर हमारा क्वेश्चन हो गया। देखिए दोस्त बड़ी मेहनत से वीडियो बना रहा हूँ, लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, कुछ भी कीजिए यार सब्सक्राइब कीजिए। चलिए हम क्वेश्चन पढ़ते हैं। पैंतालीस व्यक्ति एक काम को सोलह दिन में कर सकते हैं, ठीक, कितने दिन में, सोलह दिन में। पैंतालीस व्यक्ति एक काम को सोलह दिन में कर सकते हैं। छः दिन काम करने के बाद तीस व्यक्ति और शामिल हो जाते हैं। अब सभी को बचा हुआ कार्य समाप्त करने में कितने दिन लगेंगे, तो ये आपके लग जाएंगे छः दिन, ठीक। देखिए तेरह नंबर क्वेश्चन, ज्ञात करो कि किस राशि पर दस परसेंट वार्षिक ब्याज की दर से तीन साल के चक्रवृद्धि ब्याज यानी कि कंपाउंड इंटरेस्ट, ठीक ना, सी आई और एस आई है, सिंपल इंटरेस्ट कंपाउंड इंटरेस्ट, और साधारण ब्याज का अंतर इकतीस होगा, ठीक। तो ये कि, किस वर्ष कितने पर होगा, ये हो जाएगा आपका एक हज़ार रुपये पर, ठीक। देखिए चौदह नंबर क्वेश्चन, वह न्यूनतम संख्या ज्ञात करो जिससे आठ, बारह, बीस या पच्चीस से विभाजित करने पर प्रत्येक दशा में पाँच शेष रहता हो, तो छः सौ पाँच विभाजित करने पर, ठीक। एक आदमी अपनी आय का पचहत्तर परसेंट खर्च करता है, यदि उसकी आय में ट्वेंटी परसेंट की वृद्धि हो और खर्चों में टेन परसेंट की वृद्धि हो तो उसकी बचत में प्रतिशत की वृद्धि क्या होगी, कितनी बचत परसेंट होगी, पचास प्रतिशत उनकी बचत होगी, ठीक। देखिए सोलह नंबर यहाँ से आ जाता है आपका बीजीय विजातीय ज्ञात कीजिए, ठीक। तो इसमें आप क्या जाते हैं, यहाँ से रीजनिंग शुरू हो जाते हैं। तो विजातीय ज्ञात कीजिए, तो इसमें क्या है, सबसे मतलब अलग कौन है, ठीक। Find the odd one out, यानी कि सबसे अलग कौन है इसमें से, तो ए जो है मिराज दो हज़ार ये अलग है, ठीक ना। इसमें सुखोई है, मिग है, यानी कि मिग ट्वेंटी नाइन है, ये सब विमान के नाम है। जो एयरफोर्स में विमान होते हैं ना, एयरफोर्स में जाने वाले हैं, तो ये सब का ध्यान रखिए। मिग ट्वेंटी नाइन ये सब जो है नाम है आपके जो विमान है, ठीक। और मिराज जबकि ये अलग है। विजातीय ज्ञात कीजिए, तो विजात इसमें से कौन है? लोगो देखिए, यह है एनसीईआरटी का लोगो, ठीक, यह है केंद्रीय यानी सीबीएसई का लोगो, और ये भी है पढ़ाई का लोगो। ये तीनों पढ़ाई का लोगो है, जबकि ये नेवी का लोगो है, ठीक ना। तो यह सबसे अलग है। देखिए कितना इंटरेस्टिंग क्वेश्चन देता है, सच में मजा आ जाएगा आपका। मुझे तो लगता है कि एयरफोर्स, नेवी मतलब और आर्मी से ज़्यादा इजी एग्जाम ना भारत में और कहीं नहीं लिया जाता है। देखिए यदि किसी कूट भाषा में सात सौ छियासी का अर्थ स्टडी वेरी हार्ड और नौ सौ अंठावन का अर्थ हार्ड वर्क पेस और छः सौ पैंतालीस का अर्थ स्टडी एंड वर्क है, तो उस कोड भाषा में वेरी का कूट ज्ञात करो, ठीक। देखिए छः का यानी सी आ जाएगा आंसर आपका, ठीक। आप एक बार घर में आराम से कीजिएगा, मेरे साथ एक बस क्वेश्चन पढ़ लीजिए। निम्नलिखित संख्या श्रृंखला को पूर्ण करें, तो संख्या श्रृंखला को पूर्ण करना है एक चार, यहाँ पे फिर दो आया, फिर यहाँ पे छः आया। देखिए ये इस प्रकार हो रहा है, एक का दो, फिर छः, फिर छः चौका चौबीस, ठीक। तो इसी प्रकार बढ़ रहा है आपकी। यहाँ पे क्या आएगा, अब यहाँ पे आएगा छियासी, ठीक। देखिए बीस नंबर क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, एक परीक्षा में एक छात्र ने प्रत्येक सही उत्तर के लिए चार अंक प्राप्त किए, वो प्रत्येक गलत उत्तर के लिए एक अंक खोया। यदि उसने सभी पचहत्तर प्रश्न हल कर लिए, ठीक, और कुल 125 अंक प्राप्त किए, तो उसके सही द्वारा सही हल किए गए प्रश्नों की संख्या क्या है? तो कितने प्रश्न सही किए थे उसने? चालीस प्रश्न सही किए थे। फाइंड कर लीजिएगा, आप तो मैथमेटिशियन हैं, ठीक ना। दी गई सारणी में लुप्त संख्या ज्ञात करो, क्या करना है? उनतीस, उनतीस यहाँ पे आएगा। अब कैसे आएगा वो आप समझिए, <laughs> मेहनत करना है आपको भाई, ठीक ना। देखिए चार व्यक्ति ए बी सी व डी ताश खेल रहे हैं। ताश खेलना जानते हैं? नहीं जानते तो सीख लीजिए, टाइम देगा कभी। ए और बी साझेदार हैं, यदि डी का मुंह उत्तर की हो तथा ए का मुंह पश्चिम की ओर हो तो किसका मुंह दक्षिण की ओर होगा, या किसका मुंह होगा? सी का मुंह दक्षिण की ओर होगा, ठीक। देखिए अब यहाँ पे निर्देश उत्तर में सर्वोत्तम विकल्प, मतलब जो सबसे सटीक, सबसे सटीक उत्तर होगा उसे चुनना है, ठीक ना। देखिए खतरे में हमेशा हमेशा होता है, क्या होता है? डर होता है। खतरे में हमेशा क्या होता है? डर होता है। यहाँ पे शत्रु भी हो सकता है, हमला भी हो सकता है, सहायता, ये तीनों हो सकते हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा सेटिस्फाइड क्या है? डर, यानी कि फियर। खतरे में हमेशा डर होता है भाई, ठीक ना। लेकिन डर नाम की चीज़ आपकी निकल जाएगी एक बार एयरफोर्स में जाने के बाद। यदि प्लस का अर्थ भागा, ठीक ना, ये मैथमेटिकल ऑपरेशन है, इसमें आंसर होगा आपका माइनस टू, ठीक। देखिए डॉक्टर, वकील और पेशेवरों के समूह के बीच संबंध दर्शाने वाले वेन आरेख कौन सा है? तो ये हो जाएगा आपका ए, ठीक। देखिए ये बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, मुझे ये सब क्वेश्चन में बनाने में बड़ी मजा आता है, ठीक। देखिए नीचे दिए गए प्रश्न संख्या छब्बीस से तीस में उत्तर ए बी सी डी में से वह चित्र चुनिए जो बाईं ओर दी गई श्रृंखला को पूर्ण करता हो, ठीक। देखिए यहाँ पे क्या आ जाएगा आपका आंसर, सी आ जाएगा, ठीक। यहाँ पे ये पहले इस प्रकार घुमा, उसके बाद देखिए ये दोनों एक दूसरे के विपरीत दिशा में घूम रहे हैं, ठीक। तो उसी प्रकार ये आपका सी आ जाएगा, ठीक। सत्ताईस नंबर क्वेश्चन देखिए, यहाँ पे आपका आंसर हो जाएगा ए। आप एक बार अच्छा से प्रैक्टिस कर लीजिएगा, किसी के भरोसे नहीं रहना है, मेरे भरोसे ना किसी और के भरोसे, ठीक। देखिए ए इसमें आएगा, उनतीस नंबर का भी आंसर बी होगा, तीस नंबर का आंसर यहाँ पे ए होगा। तो पूरा का पूरा मैंने क्वेश्चन करवा दिया आपका, मैथ का करवा दिया, साइंस का करवा दिया और जीके का, सॉरी मैथ का करवा दिया, रीजनिंग का करवा दिया और आपका जीके का भी करवा दिया, ठीक है। तो तीनों हमारे क्वेश्चन हो गए। अब हम आपको एक रिक्वेस्ट करते हैं, प्लीज़ उन दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा जो एयरफोर्स की तैयारी कर रहे हैं, नेवी की तैयारी कर रहे हैं या फिर आर्मी की तैयारी कर रहे हैं, ठीक ना। क्योंकि जब उन्हें क्वेश्चन का मालूम नहीं होगा किस प्रकार आता है तो वहाँ पे वो जाके तैयारी या फिर एग्जाम में क्या लिख देंगे भाई, ठीक ना। तो प्लीज़ शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, नहीं तो मुझे भी लगता है कि आप लोग पसंद नहीं करते हैं। प्लीज़ यार सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ। पढ़िए, अपने हक के लिए लड़िए और देश दुनिया के लिए खो जाइए। धन्यवाद।